How are you? Normal English. Better English? How is it going? Better English. How is it going? Hello and welcome friends. आप लोगो ने देखा ही होगा कि हम Better English कैसे कर सकते हैं. So, यह मेरे ब्लॉग्स में आपको cooking वीडियो के साथ साथ चोटे-चोटे English के tips भी मिलेंगे. यहाँ पर मैं अंडा, अंडे के साथ different types of breakfast बना रही हूँ. यह जो वीड ब्रेड है, यह मैदे के ब्रेड से बहुत जादा better होता है, healthy होता है. और गैस की जो problem होती है, gastric की वो नहीं होती है. और भी बहुत सारे मतलब इसके फाइदे हैं. तो मेरे ख्याल से वीड ब्रेड बेड बेटर होता है. तो anyway, अगर आपके वीड ब्रेड मिल जाता है आपके यहाँ पे, तो आप लोग को वीड ब्रेड भी खाना चाहिए, मैदा अच्छा नहीं होता है. तो यह वीड ब्रेड के साथ मेरे घर में कुछ लोग पोच, एक खा रहे हैं, कुछ लोग ओमलेट खा रहे हैं. सबकी चोईस से यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट नाश्ता बन रहा है, कुछ गोल और कुछ तेड़े मेरे ओमलेट्स, खैर, अब नाश्ते के पाद, यह मैं लंच में हाथ की रोटी बना रही हूँ, हाथ की रोटी बनाना बहुत एजी होता है, आप नॉर्मल आटे की ब बना सकते हो, कोई भी आटे की बना सकते हो, तो बस मन था हाथ की रोटी खाने का हमारे या लोगों को, तो मैंने बना दिया, यह कुछ इंग्लिश के टेप्स में बीच-बीच में डालती जा रही हूँ, आप लोग पॉस करके देख लीजीगा, यह देखो आप रोटी मेरी एक अलग भग हाथ की रोटी गोल ही बन गई, तो बस कुछ इंग्लिश टाइम हो जाए, इंग्लिश टाइम, हाँ, इंग्लिश में टाइम बोलने का एक अलग ही रूल होता है, यह आप इनको पॉस करके देख सकते हो, यह मैंने यहाँ पे कुछ स्लाइट्स लगा दिया है तो अगर बेटर इंग्लिश बोलनी है तो यह यूज कर सकते हो, अब मैंने यहाँ पे एक कोट लिखा है विलियम ब्लेक से, आप पॉस करके वीडियो को देख सकते हो, यहाँ पी यह है कि अगर हम हमारी सोच को हर समय एक जैसी रखते हैं तो हमारा माइंड स्पॉयल हो जा अगर है